नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि जो भारतीय चुनाव है उसमें Corrupt Practice क्या होती है, इसको हम डिस्कस करेंगे। Corrupt Practice बोले तो भ्रष्ट आचरण, यानी कि गलत चीज़ें यूज़ करना चुनाव के अंदर, वो कौन-कौन सी होती हैं और किस बेस के ऊपर किसी उम्मीदवार की उम्मीदवारी ख़त्म की जा सकती है, या फिर अगर उसने कोई भी चुनाव जो वो जीत लिया है तो उस चुनाव को वो नल एंड वॉइड किस बेस पे डिक्लेयर किया जा सकता है। ये सारी चीज़ें जो है हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। ये सारी बातें लिखी हुई हैं। हमारे देश के अंदर एक एक्ट, एक कानून चलता है, जन प्रतिनिधित्व कानून 1951, यानी इंग्लिश में बोलें तो Representative of People Act 1951, उसमें ये सारी चीज़ें लिखी गई है। अभी हाल ही में ये चर्चा का विषय इसलिए बना क्योंकि एक जो Congress है उन्होंने एक BJP के ऊपर ये आरोप लगाया है कि इन्होंने Corrupt Practice की है। 2017 से ये केस जो है वो चलता आ रहा था इलाहाबाद हाई कोर्ट के अंदर। अब इलाहाबाद हाई कोर्ट ने ये जो केस था वो फेवर में डाल दिया BJP के, लेकिन बाद में क्या हुआ कि भैया ये जो Congress थे वो इससे संतुष्ट नहीं हुए, तो उन्होंने इस चीज़ को उठाकर Supreme Court में डाल दिया। अभी हाल ही में उसका निर्णय आया है कि जो भी डिस्कशन है हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। खैर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सर्वोच्च न्यायालय ने एक फैसला सुनाया। वो फैसला था किसी चुनाव की उम्मीदवार की जो Qualification है, अगर उसने अपनी Qualification के बारे में एक फॉल्स इंफॉर्मेशन यानी कि भ्रामक जानकारी दे रखी है तो वो गलत नहीं है, वो Representative of People's Act के अंदर नहीं आता, वो उसके अंदर हम उसको Corrupt Practice नहीं मान सकते। इसको सिंपल भाषा में समझाऊं कि मान लीजिए ये ए बंदा है, ये चुनाव लड़ना चाह रहा है और इसने अपने बारे में इंफॉर्मेशन ये दे दी कि भाई साहब मैं तो बीटेक किया हूँ। एक्चुअल में इसने बीटेक नहीं कर रखी थी, इसने तो टेंथ पास कर रखी थी। तो जो ये इन्फॉर्मेशन इसने दी ये गलत नहीं होगी, मतलब कि इस बेस पे इसका चुनाव जो है वो नल एंड वॉइड डिस्कस डिक्लेयर नहीं किया जाएगा। अब यहाँ पर न्यायालय ने इस बात की पुष्टि की, मतलब कि इसका रीज़न दिया कि देखिए भारत में कोई व्यक्ति उम्मीदवार की शैक्षिक पृष्ठभूमि के आधार पर प्रतिनिधियों का चयन नहीं करते। मतलब कि आप कभी किसी को वोट देने जा रहे हैं तो आप उसकी Qualification नहीं देखते हैं। तो यहाँ पर इस चीज़ का मतलब हवाला देते हुए Supreme Court ने अपना फैसला सुनाया है। 2017 से ये केस चलता आ रहा था, पहले इलाहाबाद हाई कोर्ट में गया, फिर उसके बाद पिटीशन जो है वो Supreme Court में डाली गई। तो हम जानेंगे किस बेस पे ये बोला गया है कि भाई ये है या नहीं है भ्रामक जानकारी। एक्चुअल में Supreme Court ने ही फैसला दे दिया तो मैं कौन होता हूँ डिस्कस करने वाला कि ये है या नहीं। Supreme Court ने बोला है कि ये नहीं है Corrupt Practice, तो ये नहीं होगी। तो चलिए अब बात करते हैं थोड़ा सा इसका डिटेल से। देखिए मामला क्या है। 2017 की बात है, इलाहाबाद हाई कोर्ट के अंदर ये जो केस गया था तो वहां पर इलाहाबाद हाई कोर्ट ने इसके ऊपर फैसला सुनाया था, जिसमें ये बात बोली गई थी कि आप Qualification के आधार पर संबंधित अगर आपने कोई भी झूठी जानकारी दी है तो उसके आधार पर मतदाताओं की चुनावी अधिकारों को मुक्त अभ्यास में हस्तक्षेप नहीं, अ, नहीं करती। मतलब कि सिंपल इसको अगर सरल भाषा में समझाने की कोशिश करूं, जैसा भी मैंने बोला कि अगर किसी व्यक्ति ने अपनी जो Qualification है कि भी उसने क्या कर रखा है, अपनी क्वालिफाई मतलब कि, अ, ग्रेजुएट है या नहीं है, अगर उसने ऐसी कोई झूठी जानकारी दी है तो वो Representative of People Act के अंदर एक आता है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन में आपने गलत चीज़ों का यूज़ किया तो वो उसके अंदर नहीं आती है, आपने ऐसा कोई उसका उल्लंघन नहीं किया। ये 2017 में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने बात बोल दी थी। अब ऑब्वियसली Congress जो थी वो इससे खुश नहीं हुई, उन्होंने कहा कि क्यों ना इस चीज़ को अब आगे लेके चलाया जाए। तो ये जो है इस फैसले को चुनौती देने के लिए याचिका जो है वो Supreme Court में भेजी गई। अब याचिका में कहा गया, ये जो पिटीशन डाली गई इसमें बोला गया कि चुनावी उम्मीदवार जो है उन्होंने आर-, अ, जो सेक्शन 123 यानी Representative of People Act का एक सेक्शन है 123, उसका एक सब सेक्शन है 2, जिसके तहत उन्होंने कहा, ये पिटीशन वाले हैं यानी कि एक तरीके से समझिए जो ये चाह रहे हैं कि जो इलेक्शन जीते गए हैं BJP के द्वारा, एक व्यक्ति के द्वारा जो इलेक्शन जीते गए हैं एमएलए के, आप उसके काम करिए, नल एंड वॉइड कर दीजिए। ये किस आधार पे कर दीजिए, ये बात बोली जा रही है इस पिटीशन में कि उन्होंने भ्रष्ट आचरण यानी कि Corrupt Practice के तहत वो दोषी पाए गए, क्योंकि अपनी लायबिलिटीज और नामांकन के अपने हल्फनामे में जो शैक्षिक योग्यता उन्होंने सही से नहीं बताई, उसका सही से खुलासा नहीं किया। एक तो ये बात बोली। उसके बाद उन्होंने कहा, एक तो ध्यान रखिए 123 का 2 है, एक 123 का 4 है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे बहुत अच्छे से। इसमें यह भी तर्क दिया गया कि 123 का जो 4 है यानी सेक्शन 123 का सब सेक्शन 4, उसके तहत भ्रष्ट आचरण किया गया है, जिसमें उम्मीदवार द्वारा अपने चरित्र के बारे में जो तथ्य का जो झूठा बयान प्रकाशित करने और अपने चुनाव के परिणाम को प्रभावित करने के लिए जानबूझकर उसका उपयोग किया गया। अब देखिए, कोई भी एक ऐसा एक्ट जो किया जाता है एक उम्मीदवार के द्वारा कि जो इलेक्शन को प्रभावित करेगा, तो इसके लिए नियम बना रखें। अगर आपने वो लिमिट क्रॉस कर दी या फिर आपने इस हद तक चले गए या आपने इस चीज़ का यूज़ कर लिया, तो आपके इलेक्शन को नल एंड वॉइड कर दिया जाएगा, आपको उम्मीदवारी से हटा दिया जाएगा। तो ये बोल रहे हैं कि आप इसको उम्मीदवारी से हटा दीजिए, आपके इलेक्शन को जो है नल एंड वॉइड कर दीजिए, क्योंकि इन्होंने झूठा बयान दे दिया अपने बारे में, उसको प्रकाशित कर दिया। तो ये सब चीज़ें हुई। सर्वोच्च न्यायालय ने इस याचिका को ही खारिज कर दिया, कहा कि ये अमान्य है भाई साहब, ये नल एंड वॉइड है। आप इलेक्शन को कह रहे हो कि नल एंड वॉइड घोषित कर दो, हम तो आपकी याचिका को ही नल एंड वॉइड घोषित कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि एक उम्मीदवार की जो योग्यता के बारे में गलत जानकारी प्रदान करना RPA 1951 की धारा 123 के क्लोज 2 और धारा 123 का क्लोज 4 के तहत भ्रष्ट आचरण नहीं माना जा सकता। कि आपने जो हवाले दिए हैं ना, ये 123 का 2 और 123 का 4, इसके अंदर तो ये आता ही नहीं है। तो भाई क्यों नहीं आता, ऐसा क्या हो गया? बात तो देखा जाए तो शैक्षणिक योग्यता है, उसने झूठ ही तो बोला एक उम्मीदवार ने, तो ये सब चीज़ें इसके अंदर क्यों नहीं आती, कौन कौन सी बातें जो हैं वो इसके अंदर डाली गई हैं, अब उसको देख लेते हैं हम जरा। देखिए, Representative of People Act के तहत जो Corrupt Practice होती है उसको हम जानते हैं। इसका एक सेक्शन आता है 123। 123 के अधीन जो है वो भ्रष्ट आचरण है। किसको कहा गया है? उसमें उसे कहा गया है कि एक उम्मीदवार जो है अपने चुनाव जीतने की अपनी संभावनाओं को और ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ में शामिल हो जाए जिसके अंतर्गत भाई साहब रिश्वत लेना आ गया, अनुचित प्रभाव, अनड्यू इन्फ्लुएंस जिसको हम बोलते हैं, एक झूठी जानकारी। देखा जाए तो सर इसमें झूठी जानकारी आ तो रही है, उसने झूठी जानकारी तो दी है, एक गलत प्रभाव ही तो डाला है कि भाई अपने आप को एक ज़्यादा पढ़ा लिखा दिखा दिया उसने जबकि वो है नहीं, एक गलत प्रभाव ही तो डल रहा है जनता के ऊपर। उसके अलावा धर्म, नस्ल, जाति, समुदाय या भाषा के आधार पर भारतीय नागरिकों के विभिन्न वर्गों के बीच अगर घृणा पैदा करने की कोशिश की या दुश्मनी की भावनाओं को बढ़ा बढ़ावा देना और ऐसा प्रयास करना शामिल है, इन सबको माना जाएगा Corrupt Practice. अगर इन सब चीज़ों में कोई भी चीज़ अगर पाई जाती है तो उसका इलेक्शन नल एंड वॉइड घोषित कर दिया जाएगा, उसकी उम्मीदवारी जो वहाँ पर ख़त्म कर दी जाएगी। अब बात करें कि सर इसमें आ तो गया झूठी जानकारी और एक अनुचित प्रभाव, इसको बता दीजिए। देखिए सेक्शन 123, देखिए 123 का ही बात कर रहे हैं, उसका एक सब सेक्शन या फिर कहीं की क्लोज 2 आता है जिसमें ये अनुचित प्रभाव यानी अनड्यू इन्फ्लुएंस बात की गई है। इसमें क्या बोला गया है, देखिए किसी भी चुनावी अधिकार में मुक्त अभ्यास के साथ उम्मीदवार किसी परिस्थिति में उम्मीदवार द्वारा स्वयं और कभी-कभी उसके जो प्रतिनिधित्व करता है या संबंधी है व्यक्ति द्वारा किसी भी प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष हस्तक्षेप के रूप में परिभाषित किया गया है। ये चीज़ शायद आपको समझ में ना आई हो, इसको सिंपल करके मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए कोई व्यक्ति इलेक्शन लड़ रहा है, अब वो व्यक्ति अपने आप को जिताने के लिए ऑब्वियसली कुछ ना कुछ चीज़ें करेगा, लुभाने के लिए कुछ ना कुछ करेगा। जैसे आज के हाल ही में आप देखते हो तो freebies यानी मुफ्त में उपहार बांटे जा रहे हैं, एक वो भी एक डिबेटेबल इशू है, क्या वो इस भ्रष्ट आचरण में आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए। क्या तो वहां पर वो व्यक्ति अपने आप को चुनाव में जिताने के लिए या फिर उसके सगे संबंधी, उसके जो चाहने वाले हैं उसको चुनाव में जिताने के लिए कोई ऐसा काम कर देते हैं, भाई डायरेक्ट और इनडायरेक्ट वो हस्तक्षेप कर देते हैं इस एक्ट के अंदर। जैसे भाई किसी को चोटिल करना, किसी को हानि पहुंचाना, सामाजिक अस्थिरता लाना, ये सब चीज़ें आती हैं अनड्यू इन्फ्लुएंस के अंदर। या फिर किसी को ऐसे धमका देना कि देखो तुम्हें जाति या समुदाय से हम बाहर कर देंगे, ऐसी धमकी भी आ जाए तो भाई साहब वहां पर उसके इलेक्शन को नल एंड वॉइड डिस्कस डिक्लेयर कर दिया जाता है। तो यहाँ पर अनड्यू इन्फ्लुएंस के अंदर कहीं पर भी पढ़ाई का जिक्र नहीं डाला गया या Qualification उसकी शैक्षणिक योग्यता के ऊपर कोई भी यहाँ पर प्रकाश नहीं डाला गया या फिर उसके बारे में बोला ही नहीं गया यहाँ पर। तो एक तो ये चीज़ क्लियर होती है। अब आते हैं 123 के 4 के ऊपर।
देखिए 123(4 क्या कहता है, ये चुनाव परिणामों, परिणामों को प्रभावित करने वाली जो एक भ्रामक जानकारी को प्रकाशन पर प्रतिबंध लगाने हेतु भ्रष्ट आचरण की परिभाषा को और ज्यादा व्यापक बनाते हैं। भाई इसके अंदर बोला गया है कि आपने कुछ ऐसा छाप दिया है जो चुनाव को झूठी जानकारी आपने दे दी है, तो उसको भ्रष्ट आचरण की ये परिभाषा बता रहा है। इसमें क्या क्या आता है, देखिए भाई साहब, इसके अंदर आ जाता है इस अधिनियम के इस 123 के 4 में ये बात बोली गई है कि भ्रष्ट आचरण के आधार पर आपने चुनाव का खर्च जो है वो घोषित करने में विफल रहे, भाई आपने कितना खर्च किया आपने वो नहीं बताया। दूसरा, सरकारी अनुबंधों या कार्यों में संलग्न होने का दोषी ठहराया जाना, ये सब चीजें अगर पाई जाती हैं तो आपको अयोग्य घोषित कर दिया जा सकता है। ये सब चीजें डाली गई, लेकिन यहाँ पर भी कहीं पर भी पढ़ाई का जिक्र नहीं किया गया। तो इस बेस पे Supreme Court ने बोला कि देखिए आपने जो भी बयान दिए या फिर आपने जो भी तथ्य प्रस्तुत किए हैं उस आधार पर तो हम किस इस व्यक्ति का जो है वो Representative People Act 1951 के तहत उसको नल एंड वॉइड घोषित नहीं कर सकते, लेकिन हाँ आपकी पटिशन जो है वो नल एंड वॉइड कर सकते हैं, और वो कर भी दी यहाँ पर। अब बात करते हैं क्या पहले कुछ ऐसा हुआ है कि Representative People Act के तहत या Supreme Court ने किसी के जो Corrupt Practice माना है और वहां पर कोई उन्होंने अपना फैसला दिया है। हाँ बेशक दिया है। एक Abhiram Singh versus C D Commachen case हुआ था 2017 की बात है। Supreme Court ने Abhiram Singh versus C D Commachen मामले में माना था कि सेक्शन 123 का क्लोज 3 के अनुसार जो इसे प्रतिबंधित करता है, अगर उम्मीदवार के धर्म, जाति, वंश, समुदाय और भाषा के नाम पर अगर वोट मांगे गए हैं तो चुनाव को रद्द कर दिया जाएगा। एक ये केस हुआ था। फिर एक S R Bommai versus Union of India का केस हुआ था 1994 के अंदर। S R Bommai versus Union of India में सर्वोच्च न्यायालय ने अपने फैसले में कहा था कि RPA Act 1951 की जो सेक्शन 123 की एक उपधारा यानी सब सेक्शन है 3, उसका हवाला देते हुए कहा था कि धर्मनिरपेक्ष गतिविधियों में धर्म का अतिक्रमण सख्ती से प्रतिबंधित है, यानी कि आप धर्म के आधार पर वोट नहीं मांग सकते हो, ये बात बोली थी। इसके अलावा S Subramaniam Balaji versus state of Tamil Nadu, ये हुआ 2020 की बात, 2022 की बात है, जो अभी हाल ही में चल भी रहा है और ये डिबेटेबल इशू भी है। 2022 में सर्वोच्च न्यायालय ने 2013 के S Subramaniam Balaji versus state of Tamil Nadu फैसले पर पुनर्विचार करते हुए यह माना था कि मुफ्त उपहारों के वादों को एक भ्रष्ट आचरण नहीं कहा जा सकता। कि भाई अगर आपने देखा हो इलेक्शन होते हैं तो मंत्री आते हैं या फिर जो भी उम्मीदवार आते हैं, अगर हम चुनाव जीत गए तो आपको ये ये देंगे, आपको फलाना ढिमकाना देंगे, आपको फ्री में लाइट दे देंगे, फ्री में पानी दे देंगे, तो freebies होती है ना। तो वहां कहा गया कि भैया ये सब चीज़ें जो है वो भ्रष्ट आचरण में नहीं आती। हालांकि इस मामले पर अभी फैसला होना है, ये डिबेटेबल इशू है।
ये काफ़ी ज़्यादा प्रभावित करता है चुनावों को और इसके ऊपर एक अलग से वीडियो बन सकती है। खैर हम उसको बाद में डिस्कस करेंगे। मैंने कहा ना ये बहुत डिबेटेबल इशू है, कोई इसको सही भी मान सकता है और कोई इसको गलत भी मान सकता है, उसके बारे में हम अलग से बात कर लेंगे। खैर अब बात करते हैं Representative of People Act 1951 क्या है, इसके प्रोविजन क्या है। देखिए रेगुलेट करता है चुनाव के संचालन को। ये सदन की सदस्यता हेतु योग्यता और अयोग्यताओं को भी स्पेसिफाई करता है। साथ ही साथ ये भ्रष्ट प्रथाओं और अन्य अपराधों को रोकने के भी प्रावधान देता है। ये चुनाव में उत्पन्न होने वाले संदेहों और विवादों को निपटाने की जो प्रक्रिया है उसको निर्धारित करता है। ये हो गया आपके सामने Representative People Act. इसके चार पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं। इसके सिग्निफिकेंस क्या है इस एक्ट के। देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये एक्ट भारतीय लोकतंत्र में। अगर आप सही ढंग से इलेक्शन करवाना चाहते हो, भारत की लोकतंत्र को सही ढंग से चलाना चाहते हो, डेमोक्रेसी को बनाए रखना चाहते हो, तो ये जो एक्ट है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये प्रतिनिधि निकायों में जो आपराधिक यानी क्रिमिनल बैकग्राउंड वाले जो लोग हैं उनकी एंट्री को रोकते हैं। इस प्रकार भारत की जो राजनीति है उसमें अपराध की श्रेणी को वो बाहर ही कर देता है ये एक्ट। इसके अलावा अधिनियम में प्रत्येक उम्मीदवार को अपनी जो संपत्ति है, जो लाइबिलिटीज़ है, उसकी घोषणा करना अनिवार्य होता है। साथ ही साथ चुनाव का जो खर्च है उसका लेखा जोखा उसको देना आवश्यकता होती है। ये प्रावधान जो है वो सार्वजनिक धन का कैसे उपयोग किया या फिर अपने पर्सनल यूज़ के लिए किसी पा, अपनी पावर का कैसे मिसयूज़ किया, इन सब चीज़ की जो उम्मीदवारी की जो जवाबदेही और उसकी जो ट्रांसपेरेंसी है उसको सुनिश्चित करता है। इसके अलावा बूथ कैप्चरिंग होगी, रिश्वतखोरी होगी या दुश्मनी को बढ़ावा देना, इन सब जैसे भ्रष्ट यानी Corrupt Practice पर ये रोक लगाता है, जो चुनाव की वैधता और स्वतंत्र एवं निष्पक्ष संचालन को सुनिश्चित करते हैं तथा किसी भी लोकतांत्रिक व्यवस्था को सफलता हेतु ये आवश्यक है। देखिए अगर बूथ कैप्चरिंग हो रही है, रिश्वतखोरी हो रही है, धर्म के आधार पर वोट मांगे जा रहे हैं या लोगों को जाति के आधार पर बांटा जा रहा है, ये सब चीज़ें हो रही हैं तो वहाँ पर डेमोक्रेसी कभी भी पनप नहीं सकती। और ये सब चीज़ें एक तरीके से सही ढंग से चल सकें तो हमारे देश में Representative People Act 1951 है। अब बात करते हैं इसके बाद अगला पॉइंट कि अधिनियम के तहत केवल वे राजनीतिक दल जो RPA अधिनियम 1951 की जो सेक्शन 29 ए के तहत अगर वो रजिस्टर हैं तो वो चुनावी बॉन्ड प्राप्त कर सकते हैं, उसके हकदार होंगे। और इस प्रकार राजनीतिक जो फंडिंग है उसके स्रोत के ट्रैक करना, चुनावी फंडिंग को ट्रांसपेरेंसी सुनिश्चित करना में एक तरीके से ये तंत्र प्रदान करता है, एक फ्रेमवर्क तैयार प्रदान करता है कि भैया हाँ भाई इस पार्टी में किसने किसने रुपए भेजे, ये सारी चीज़ें जो है वो ट्रैक की जा सकती हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आज का जो टॉपिक है RPA, ये क्या होता है ये आपको समझ में आ गया होगा 1951। और किसी की Qualification के आधार पर क्या उसके जो चुनाव है उसको नल एंड वॉइड डिक्लेयर किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता, ये सारी चीज़ें मैंने आपको अच्छे से समझा दी होंगी। अगर समझ में आया तो मुझे कैसे समझा सकते हैं, ऑब्वियसली लाइक करके। कमेंट सेक्शन ओपन है, कोई भी अगर आपका डाउट है तो आप बता सकते हैं कि आपको क्या चीज़ें समझ नहीं आई, मैं आपका डेफिनेटली रिप्लाई जरूर करूंगा। इसके अलावा पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching.